जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, दिवाली के दो दिन बाद भाई बहन के पवित्र रिश्ते का पर्व भैया दूज आता है। इस पर्व को यम द्वितीया भी कहा जाता है। यह पर्व कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि को मनाया जाता है। इस पर्व का बहन और भाइयों को बड़ी उत्सुकता से इंतजार रहता है। बहनें जहां इस दिन अपने भाइयों की लंबी उम्र की कामना करती हैं, वहीं भाई भी अपनी बहनों का जीवन भर साथ निभाने का वचन देते हैं। रक्षाबंधन की तरह ये त्यौहार भी भाई बहन के लिए बहुत ही खास है। भाई दूज पर बहनें भाइयों के माथे पर tilak लगाती हैं और उनकी सुख समृद्धि व खुशहाली की कामना करती हैं। आपको बता दें कि इस दिन यमुना में डुबकी लगाने की परंपरा है। यमुना में स्नान करने का बड़ा ही महत्व इस दिन बताया गया है और इस साल भाई दूज 16 नवंबर 2020 दिन शुक्रवार को मनाई जा रही है और इसी दिन भगवान चित्रगुप्त और कलम दवात की पूजा भी की जाएगी। और इसी दिन अपने लेखे जोखे या अपने कंप्यूटर, तराजू और लैपटॉप आदि की भी पूजा करें। और आपको बता दें कि भाई दूज के दिन टीका करने तक बहन और भाई दोनों को उपवास जरूर रखना चाहिए। यदि आप उपवास नहीं रख सकते हैं तो फलाहार करना चाहिए। इस दिन बहनें व्रत, पूजा और कथा आदि भी सुनती हैं और अपने भाई की लंबी आयु की कामना करती हैं। इसके लिए इस दिन बहनें सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करके स्वच्छ वस्त्र पहनती हैं और अपन से सात भाई और एक बहन बनाती हैं। इसके साथ ही एक तरफ सांप, बिच्छू, नदी आदि विपत्ति की आकृति बनाकर उनकी भी पूजा की जाती है और इसके बाद कथा सुनी या पढ़ी जाती है। फिर मूसल से भाई पर आने वाली विपत्ति को मारकर उसकी रक्षा करती हैं। इस प्रकार अपने भाई की खुशहाली के लिए बहनें भगवान से प्रार्थना करती हैं। इसके बाद बहनों को अपने भाई को टीका करना चाहिए। सबसे पहले अपने भाई को पूर्व या उत्तर की दिशा की तरफ मुंह करके बैठाएं। इसके बाद बहनें भगवान गणेश जी की विधिवत पूजा करें। फिर इसके बाद tilak की थाली तैयार करें, जिसमें आप रोली, अक्षत, सूखा नारियल, कलावा, दूब आदि रखें। इसके बाद बहनें अपने भाई को रोली अक्षत से tilak करें। फिर नारियल पर tilak लगाकर वह नारियल अपने भाई को दे दें। इसके बाद भाई की आरती करें और भाई के दाहिने हाथ पर कलावा बांध दें और फिर अपने भाई का मुंह मीठा कराएं। तत्पश्चात भाई को भी अपनी बहन को उपहार स्वरूप कुछ न कुछ देकर बहन के पैर छूकर उनका आशीर्वाद जरूर लेना चाहिए। इसके बाद बहनों को अपने भाई को प्रेम पूर्वक भोजन कराकर स्वयं भोजन ग्रहण करना चाहिए। चलिए अब जानते हैं भैया दूज पर टीका करने का शुभ मुहूर्त क्या है।
तो आपको बता दें कि द्वितीया तिथि की शुरुआत 16 नवंबर को सुबह सात बजकर छः मिनट पर होगी और द्वितीया तिथि की समाप्ति 17 नवंबर 2020 की प्रातः तीन बजकर छप्पन मिनट पर हो जाएगी और टीका करने का शुभ मुहूर्त दोपहर एक बजकर दस मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर अठारह मिनट तक रहेगा। इस शुभ मुहूर्त की कुल अवधि लगभग दो घंटा आठ मिनट की रहेगी। इसी शुभ मुहूर्त पर बहनें अपने भाई को tilak करेंगी तो ये बेहद शुभ रहेगा। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी ज़रूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।